सो आज की इस वड़ों आपको दिखाने वाला हूँ व्यूडोज का बैक्ग्राउंड को हम कैसे ब्लैक में कनवर्ट कर सकते हैं वो भी वी एन एडिटर के अंदर बिल्कूल सिंपल से स्टेप में एंड ब्लैक बैक्ग्राउंड वाली व्यूडोज देखने में काफी बढ़ी हैं लगते हैं बहुत सारे क्रेटर इसे यूज करते हैं तो बिना टाइम वेस्ट के जल्दी से टूटेयल को स्टार्ट कर लेते हैं सो एडिटिंग हम करने वाले वी एन एडिटर में तो सिंपली सब एडिटर को ओपिन कर लेते हैं ठीके ओपिन करने बाद हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ रहे हमें एक नया प्रोजेक्ट बनाना होगो तो प्लस वाली बटन के उपर क्लिक करते हैं एंड उसके बाद नियो प्रोजेक्ट को ओपर क्लिक कर दें प्रोजेक्ट हमारा बन गया ठीक है अब उसके बाद हमें यहाँ पर ब्लैक इमेज की जौरत पढ़ने वाली अगर आपके पास ब्लैक इमेज है तो आप फोटो वाले सेक्शन के उपर आना एंड यहां से आप अपना ब्लैक इम घड़ने को मिल लाोगा इसके उपर आपको क्लीक करोगे थेना मैटेरियल को पर नब्लैक इमेज देखनो कma जाएगा इसके ऊपर सिंप्लिस है क्लिक कर देंगे और लोग भा है ब्लैक इमेज एड हो इढ़ें ऑर यहां पर एक लास्ट मिए इन पूट Do करके आता हुसे भी हटा देंगे तो हमारी ब्लैक इमेज एड हो गई यह हमारा फ़स्ट स्टेप था नाव उसके बाद ऑरिजिनल के उपर क्लिक करके इसका रेश्यो को हम सेलेक्ट कर लेंगे अगर आप यूटूब के लिए बना रहें तो 16 इस्टीन अगर इंस्टाग्राम टेंपलेट है इस टेंपलेट को आपको गेन कर लेना होगा डिस्क्रिप्शन में यहाँ आपको व्यूड मिल जागा ठीक है आप वहां से इसे गेन कर सकते हो देन सिंपली सा इसके ओपर क्लिक करेंगे और थोड़ा से वेट करने बाद यह हमारा यहाँ पर एड हो गया लाइट लाइट यहाँ फिर स्क्रीन को सेलेट कर सकतो और उसका ऑपाइषाट को थोड़ा कम कर देने ने इसके वाद इसे डन करेंगे देन नाओ अब हमें अपनी व्यूडय म hem आड़ करने के लिए फिर से पी आईपी वालो टनीकों पर क्लिक करेंगे और उसके बाद अपनी व्यूडो को सेलेक्ट कर लेंगे हमारी यहां पर एड हो चुकिए अब इसी व्यूडो को अकॉर्डिंग सारा जो भी होगा हमारी इस अपनी इमेज एंड इतना दूर तक यह रहेगा जो यहां तक है हमारे व्यूड़ो का डूरेशन तो ब्लैक इमेज को भी इतने दूर तक रखते हैं और उसके बाद यह जो हमारे ब्लैक वाला टेमपलेट है इसका भी डूरेशन पूरा लास्ट तक कर देंगे तो इस तरह किसा आपको कर देना हो बाद अपनी व्यूड़ो को पर आपको क्लिक करना होगा तो फिर से स्क्रॉल करेंगे और हमें यहां पर एक क्रोमा का ओप्शन देखने लिगा इसको पर क्लिक करेंगे और यह ब्लैक वाला इमेज है इसे सेलेक्ट करेंगे इस्पिल को आप यहां पर थोड़ा सा बढ़ा आना है तब तक जब तक कि यह जो green screen हो हमारा हट ना जाए एंड इससे simply सा done कर देंगे ओके देन से आप प्ले करके देखो तो आप देख सकतो वीडियो को जो background है वो remove हो गया और साथ ही में वीडियो का background में को अच्छा वाला effect भी चल ले ओके अब इस effect को आप और बढ़िया में बना सकते हो जस्ट इसके ओपर क्लिक करना एंड ब्लेंडिंग वाले section में आप इसे थोड़ा और कम कर दो ठीक है तो इतना कम करके देखते कम में सही नहीं लग रहे नहीं तो पूरा max कर देते हैं ठीक है एंड उसके बाद इसका जो size होगा उससे थोड़ा increase कर लेंगे एंड अपने according adjust के लेंग जैसे आपको अच्छा लगेगा उस तरीके से adjust कर लेना एंड उसके बाद आप इसे play करेके देखोगे तो देख सकते हो पूरा वीड़ो को जो background है वह हमारे black में convert हो चुक है वही बहुत ही easiest tip में तो इस तरीके से किया जा सकते है